आपोजेशन की सारी पार्टी इस राहूल गांधी कॉंग्रेस सब ये कहते हैं कि मोधी जी ये जो है मैच फिक्सिंग कर रहा है इस चुनाओ पर उन्होंने कहा है कि ED, CBI और EVM के बिना आप चुनाओ नहीं जीट सकते हैं क्या कहेंगे हैं आप चुनाओ नहीं जीट सकते हैं दो बजी दो मिनित बटमान और की सुखमा बिसाटे तेमा इखन भी हेख खांगबार मेल खमुद्हान कोरीबो और एक खांगबार मेलोटे केडबूर गुरुत पुर्ण घोखना कोरा खंभाबना से केंजियो ग्रिहामान तरी गरा किये जो डियुबा लुकोखभा निर्बासान बटमान गौाहती खमास्टे प्रसार बिजुली कुलिता में धिरी होई प्रसार सलाइसिल ते हो काली दिन्टूट आरो किन्टू देखिबली पुआगोल जे के बटाव गुरुत पुरुना आजिक घोखना कोरा खंभाबना से करार फिसदी आजिर दिन्टू ते ओं एकह न भीखे खंगारमेल खंभुधहन कोरिबो आरो ए खंगबारमेल खंभुधहन कोरिबो ते ओबास पीफधन अत इतीमें ध्यामी जनाइक उसओ बर्पुट अ खबर और ए खंगबारमेल लट्यके बटापुना गुखना कोरा ख पुष्पाना से कैंडियो ग्रिहा मंत्री गोराकिये। काली दिन्टू जी अभूतापुर्बा रायजार खोहारी जनातार जनेन हनार उसा ताक देखे तेयाँ अभी भूता होई परे पुर्स्पाविस्प्स्ट्वी होईसिल काली दिन्टू देखे बलेपुआ गोल जे कैं मौं। धिया आफिас senior के लिए गरान फोरु नएक्तिय। काक देखे हो एंपटियो जी कैंडियो ग्राकिये। हो ड़ो हो 10 को रुड़ स्विश्टोगे क Vishaye होगा रचिबसप्र का यालत कि अधियो ay वोत भॉवोन हो बस भी मीकाजलत towイ अधियो रचिफ google अपुर्णी नियुट्न इस नियुट मैं डिखेस्ट जूगत है मुट्र आप सभी जानते हैं साथ चरन के चुनाव के दो चरन समाब हो चुक है इस दो चरण में हमारे पार्टी का जो इंटर्नल एसेस्मेंट है इसके हिसाब से भारती जनता पार्टी और हमारे साथी दल मिलकर सौ के बहुत ज्यादा आगे हम निकल चुके हैं और हम बड़े विश्वास के साथ जनता के आशिरवाद और समर्थन से चार सो पार्के हमारे लक्स की और आगे बढ़ रहे हैं आसाम, बंगाल, उत्तरप्रदेश्ट, मध्यप्रदेश्ट, राजस्तान, चत्तिजगर्ड, उत्राखन इस सभी राज्यों में हमें बहुत बड़ी चुनावी सफलता मिलती हुई दिखाई पड़ती हैं इसके साथ साथ करनाटक, तेलंगाना, आंद्र, केरल और तमिलनाडु इसमें से करनाटक, मिलनाडु और केरल ये तीन राज्यों में मत्दान हो चुका है कुछ बाकी है, परन्तु जो सुरुवाती ट्रेंड मिले हैं, दक्सिन भारत में भी भारती जनता पार्टी को बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिलना है। और इसके कारण हमारा 400 पार्ट का लक्स हम निश्चित रूप से सिद्ध करेंगे कि हम सब का विश्वास बना है। मित्रो, आप जैसे जानते हैं, कुछ दिन से कॉंग्रेस पार्टी ने हमारे 400 पार्ट के लक्स को ट्विस्ट करना सुरू किया है। आंद्र, केरल और तमिलनाडू, इसमें से करनाटक, तमिलनाडू और केरल, एक तीन दाज्यों में मत्दान हो चुका है, कुछ बाकी है, परन्तु जो सुरुवाती ट्रेंड मिले हैं, दक्सिन भारत में भी भारती जनता पार्टी को बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिल रा ह संविधान बदलने के लिए ये लक्स है, और दूसरा एक अपप्रचार कर रहे हैं, कि भारती जनता पार्टी चारसो पार करने के बाद आरक्षन को समाप्त कर देए, ये दोनों चीजे निराधार और तथ्यहीन हैं, भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत इस देश की जनता ने 2014 में भी दिया, 2019 में भी दिया, हम 10 साल से पूर्ण बहुमत के साथ की सटकार चला रहे हैं, हमने पूर्ण बहुमत का उप्योग कॉंग्रेस की तरह इमर्जंसी डाल कर लोगतंतर का गला गौंटे में नह किया, इमर्जंसी डालने के लिए, लोगसभा का टम एक्स्पेंड करने के लिए, सम्विधान बदल करने में नहीं किया, हमने पूर्ण बहुमत का उप्योग धाराज 370 को समाप्त करने में किया, तिपल तलाक को समाप्त करने में किया, अंग्रेजों के कानून बदल कर भा पद्धती के कानून लाने में किया कोरोना के खिलाब लड़ने में किया और जब कॉर्ट से जनादेश मिल गया तो राम मंदिल के निर्माण में भी हमारी सरकार ने पूरी अनुकुल जमीन तयार करने में अपनी दूनी चाहते हैं कॉंग्रेस पार्टी जूप फैला कर जनता के बीच में भ्रांती पैदा करना चाहती हैं मैं यह बात स्पस्ट कर देना चाहता हूं कि भारतिये जनता पार्टी स्टी स्सी ओबी सी के आरक्षण की समर्थक है और हमेशा इसके संदक्षक के रूप में अपनी भूमी का नुप बाइड यह बात नरेंद्र मोदी जी ने भी कई बार सार्वजनिक बाशनों में स्पस्ट की है स्टी स्सी ओबी सी के आरक्षण में किसी एक राजनितिक दलने अगर डाका डाला है तो वह कॉंग्रेस पार्टी ने जाला है सबसे पहले उन्होंने संयुक्त अंत्रपदेश में मुसल्मानों को रिजर्वेशन दिया वो रिजर्वेशन के कारण ओबी सी का रिजर्वेशन कटा उसके बाद में करनाटक में रातों रात कोई सर्वे के करे बगैर पिछड़ा पनताई करे बगैर सारे मुसल्मानों को ओबी सी कैटेगरी में डालकर उनके लिए चार प्रतिशत का कोटा रिजर्व कर दिया इससे भी पिछड़ा वर्ट का रिजर्विशन कटा है भारतिय जनता पार्टी पस्टर रूप से मानती है कि धर्म के आधार पर आरक्षण सम्विदान सम्मत नहीं है गहर सम्विदानिक है और जब भी इन राज्यों में हमारे पास अधिकार आएगा हम इस धर्म के आधार पर लादे गए आरक्षण को समाप्त करकर स्थी एस्थी और ओबीसी को हम न्याय दिलाने का काम करेंगे मित्रों उनकी हतासा निरासा इस तर्फ पर पहुंच के लिए कि उन्होंने मेरा और कुछ बाजपा नेताओं का फेक वीडियो बनाकर सब के बीच में सार्वजनिक की मुख्यमंत्री प्रदेश सद्यक्ष इस तक्षा के व्यक्तियों ने भी इस भेक वीडियो को फॉर्वर्ड करने का काम किया अब पास्ट हो चुका है सवभाग्य से मैं जो बोला था उसका भी रेकोर्डिंग हुआ था तो वो रेकोर्ड हमने सब के सामने रखा दूद का दूद पानी का पानी हो गया और आज कॉंग्रेस पार्टी के प्रमुख लेता क्रिमिनल ओफेंस को खेस करें यह जो प्रूत्य है वो उनकी हतासा और निरासा का ध्योतक है जबसे राहूल गांदी कॉंग्रेस की कमान समाले हैं रादमीती का स्तर नीचे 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 ले जाने का काम कर रहे हैं और यह इसका चरम लोगसभा में चर्चान हो देना राजय सभा में बहिसकार करा देना सोर सराबे करना और निराधार जूट बोलकर प्रजा में ध्यांती खेलाने का काम लगातार उनके नित्युतों में कॉंग्रेस पार्थी कर रही हैं और मैं मानता हूं कि अब फेक वीडियो तर्चुलरेट करकर फरजी टाइप का जन समर प्राप्त करने का इस प्रयाध कि बहुत निंदनिया है और भार्दिय राजमिती में किसी प्रमुक दल के द्वारा कभी ऐसा नहीं किया जाए भाई और मैंनों मेरी आप सबसे कर्बद्ध निवेदन है सत्य को जनता तक पहुचाए जनता को घुम्राह जो करना चाहते हैं उनको अपने सिध्धानतों के आदार पर अपने कारेक्रमों के आदार पर और अपने गोशना पत्र के आदार पर सुनाओ लगना चाहिए फेक वीडियो सर्कुलेट करकर नहीं भारतिय जनता पार्टी के गोशना पत्र को तोड़ मरोड कर जनता के बीच में जुखे तरीक से रखकर सुनाओं नहीं लगना चाहिए एक मिनिट के लिए ये वीडियो दोनों ओरिजिनल वीडियो और फेक वीडियो मैं आप सब के सामने रखना चाहूंगा उसके बाद में आप से सवाल जवाब लेंगे धन्यवाद आवाज आवाज भई भई फिर से करना पड़ेगा आवाज नहीं है बं करो भई आवाज ठीक करो फेहले सवाल जवाब कर लेते हैं बात में वीडियो दिखाते हैं कि वैसे आप सबने दिखा हुआ ही है कि आपने चुनिक कहा कि जब से राहूल गांदी ने कॉंग्रेस की कमान समा लिए तो राजमीत का अस्तब नीचे गिरता गया है उनकी जो सीर्थ थी राहूल गांदी की अमिर्थी जहां से उस चुनाव लगते थे और उनकी मां जहां से राइबरिली से चुनाव लगते थी दोनों जगह से अभी तक उन्होंने केंडिडेट भी नहीं दियो और यह कहा जागा तुछना आ रहें कि दोनों लोग अब कि इतना कंफीजन रखना ही उनके उनको आत्मविश्वास नहीं है वो दिखाता है उत्तपदेश में जिस प्रकार की आज्टिती बनी है वो अपनी परंपरा गत्त सीटे छोड़कर भागे हैं मैं नहीं मानता वो लड़ने की हिम्मत कर पाएं अब जो मैंने आद इस अधिया था ज़ाता है वारति ये जन्दा पाइटी की सद्धा अभी रिए तो एक हैं जो जी अमें जी कॉमेस पर काई कि वो मुस्लिम परसनल लॉबर को रिस्टोर करेगी अपने मैंने फैस्ट होगी देखे, कॉंग्रेस पार्टी शुरुवात से एपीस्मेंट की पॉलिटिक्स करकर अपना बचा-खुचा जनाधार समालना चाहते हैं बचाना चाहते हैं, समेटना चाहते हैं पर्सनल लॉव हमारी समविधान सबाने देख के विधान मंदलों और देख की संसर को आदेश किया था कि जब भी अनुकुल्टा खड़ी हो, इस देख में UCC, उनिफर्म सिविल कोड लाया जाए समविधान सबा में ज्यादातर सदस्य कॉंग्रेस के ही थी वहीं ये नेने हुआ था क्योंकि किसी भी पंथ निर्पेक्स देश के लिए धर्म के आदार पर कानूं ठीक नहीं है फिर भी आज ये जानते हुए भी समविधान के स्पिरीट से विल्कुल उल्टा कॉंग्रेस ने अपने गोशना पत्र में परस्नल लौकों लाने की बात करी है भारतिय जन्ता पार्टी की निंदा करती हैं हमने हमारे गोशना पत्र में कहा है कि हमें प्रयास करेंगे कि पूरे देश भर में यू सी सी लागू किया जाए और हर धर्म के नादरीकों के लिए इस देश में एक ही कानून हो कि नारा लगा रहे हैं उसमें लक्ष रखे हैं उसमें करनाटक की बात भी आपने कही है करनाटक में आपके सहयोगी जेडी एसके एक निता रेवन्ना के कई आप तकी जनक वीडियो का दावा कॉंग्रेश कर रही है और उसको लेकर आप लोग पर भी आरोप लगा रहे हैं उनका बचाता है देखे स्री रेवन्ना का जो समाचार समाचार पत्रों में और चैनलों में चल रहा है वो बिल्कुल आगाज जनक है एसा सहन किया ही नहीं जा सकता और भारती जनता पार्टी का स्टेंड बहुत पर्थ है हम देश की मात्रू सक्ति के साथ खड़े हैं देश की नारी सक्ति के साथ खड़े हैं नरेंद्र मोधी जी का पूरे देश को एक कमिटमेंट है कि कहीं पर भी मात्रू सक्ति के अपमान को सहन नहीं किया जाना है परन्तु कॉंग्रेस पार्टी जो हम पर आरोप लगाना चाहती है मैं छोटी सी बात पूछना चाहता हूँ वहां सरकार किसकी है सरकार कॉंग्रेस पार्टी की है फे एक वीडियो आपके ध्यान में ही होंगे क्यूंकि टाइम पर रिलीज दिये गए हैं और अब तक कारेवाही कॉंग्रेस पार्टी ने क्यों नहीं कि कारेवाही हमने नहीं करनी है लॉइन ओडर का इस्ट्रेट का इस एक आपके मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री को सवाल करिए यह आपकी सरकार क्या कर रही है क्यों जांच नहीं हो रही है हम जांच के पक्स में है और हमारे साथी दल जेडी एस ने भी उनको उन पर कदम उठाने की घोशना की है आज सायद उनकी कोर कमिटी की मिटिंग है और कदम उठाए भी जाए इस प्रकार की गटनाओं को सारवजनिक जीवन में समाज में या निजी तोर पर कहीं पर कोई कठोर कदम उठाने की यह भारतिय जनता पार्टी का स्टेंड अफर है और उसमें कोई कंफिजन भारतिय जनता पार्टी में किसी स्तर रुपिर नहीं है हम महिला सक्ति के अपमान का मात्रू सक्ति के अपमान का घोर निंदा करें कि मुझे लगता है कि कॉंग्रेश पार्टी जीतने के डेस्परेशन के अंदर सामान्य विवेग भी हो चुकी है जो कॉंट्रेक्स वो तो कॉंट फर्स्ट लोईस्ट है इसके अधार परता ही करना चाहिए किसका काम करने का अनुभव है नहीं है इसके अधार परता ही करना चाहिए पास्ट में कैसा काम किया है इसके अधार परता ही करना चाहिए अब कॉ तो मैं कॉंग्रेस पार्टी को पूछना चाहता हूं कि कॉंग्रेस के अध्यक्स के बारे में भी आपकी कोई रिजर्वेशन की माइनोरिट की योदना हो तो उसके घोसित कर दीजिए इतना ही बचा है अब अब जी मेरा सवाल ये है कि प्रधानमंत्री बारवार ये कह रहे है कि स्वाधिनों के अंदर वो एक बड़े फैसले लेने वाने उनकी सरकार कई बड़े फैसले निकाजी स्वाधिन होंगे मालूम पढ़ जाएगा हमी जीत कर आने वाले थोड़ी कुरियोसिटी को सांथ चल सो दिन के भीतर लागो हो जाएगी वह आपकी एक कल्पना है हमने हमारे घुषना पत्र में पांच साल के घुषना पत्र में रखा है उचीत समय पर हो जाएगा पर जहां एक एकसवे की बात चल रहा है देश में जिसके दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा इसमें क्या बिचार आगी देखे राहूँ जी कुछ भी बोल सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं गनिमत है कि उनको करने का मौका जनता नई देती है और इस पार भी नहीं मिलने वाला है धन्यवाद अब साइद वीडियो ठीक से प्ले वीडियो ठीक से प्ले मैं यहां कहे कर जाता हूँ बात ये जन्ता पाइटी की सरकार बनेगी तो एक घैज समवेधानिक मुस्लीम रिजडवेशन को हम समाद कर देगी ये अधिकार तेदंजाना के मुस्लीम रिजडवेशन को हम समाद कर देगी तो एक घैज सम्वेधानिक मुस्लीम परदोर कर देगी कर देंगे विजर्वेशन को हम समात कर tub वीडियो आपके सामने हैं दुरा कर्बद निवेदन है कि आप सब कर और इस फेक वीडियो के बारे में कॉंग्रेस जो भ्रांती भेला रही है वो भ्रांती को निरस्ट करने में मीडिया भी अपना सहयोग दे और आप सभी का इतनी चुबह यहाने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद नौस्कार सब्सक्राइब करें और मुस्लिम का भारी तरफ से सपोर्ट मिलें इसका कारण क्या है देखे हम कभी वाटर को माइनोरिटी मैजोरिटी की दुष्टी से नहीं देखते हैं हर व्यक्ति भारत का नागरिक है उसको इसी तरह से ठीट करना शाहिए परन्तु मैं इतना जरूर कह देता हूं आसाम में हम कम से कम 12 सीट चितेंगे यह तय है हमारी पार्टी इसके बहुत अच्छा एक्मोस्पियर है यहां जो सांती मोदी जी प्रदानमंत्री बंद के बाद प्रस्तापी ठुणी है जो विकास का वातारों मीड़ा है सेमी कंड़क्टर के इंवेस्टमेंट को यहां आने से यहां के यूठ में काफी उच्छा है है मंत विश्व सर्माजी ने पूरे आसाम में मोदी जी की सारी योद्नाओं को नीचे तक पहुचाया है धेर सारे भूमी कबजा के केसों को रिजॉल किया है और आज आसाम की ज अमिद भाई आप लगातार प्रचार में जा रहे है और आपकी पार्टी लगातार के रहे हैं और विपक्स के कई नेताओं का यह कहना है कि आप भी तो राम के नाम पर वोट मांग रहे हैं हमने हमारे समय में राम मंदिर बना वो बता रहे हैं और उन्होंने प्रान प्रतिश्टा के कारेक्रम का बहिस्कार किया माइनोरिटी वोट के डर से वो बता रहे हैं वोट देने का काम जनता को करना है हमारे घुशना पत्र में राम मंदिर बनना चाहिए और भारतिय जनता पाटी कानूनी तरीके से राम मंदिर बनाएगी वो 89 से हुआ पचासी से कहें आज से नहीं कहें तो राम की ही कुरुपा है कि अब गोशना पत्र में रखने की जरूरत नहीं है मंदिर बन चुका है अम consent ambient गलला की आपके अलावे से देश में कोई नहीं मानताया में क का अव 갑자기 के पास एका मतली सरकार प्रती के प्रसाशन हमारे पास नहीं है तो उनको ही चिंता करनी चाहिए फिर भी मुझे लिक करकूध ब्येगी तो हम सहां जरूर gas सब्सक्राइब तो यह लोगों का कॉंग्रेस के पति है इसलिए आपके तरफ नुजाव है या आपके कावों के नेगेटिव वॉट नहीं मिल रहा है नरेंद्र मुदी सरकार और है मंत विश्वस और मां सरकार के अच्छे कामों के कारण एक मजबूत पोजिटीव वर्ट में आचाम में जन्रेट हुई है हमारा पोजिटीव वर्ट सरकारात्मक वर्ट में चलो गया हो गया चल दन्यवाद करामों के अच्छे कर आ सक्राइब से आगंतूक निर्बासैनात कमी बारोखन अखान लाफ़ कुर पना तेमां घावनी लगोटेत अखा ने लेकोरीछेदे ने आपड़ा पोजिव व्या क्या चाहिए हुआ अप्रप्रवस रचार कोरावली तेम विशुकाने से रहूल ग बारोखन आखन दखलार डाभी कोर से केंदियो ग्रिहामां ट्रीकोरा कियार कॉंग्रेसोर भीजुगाग प्रोट्यूटर दिसे अमित्साहे बिजेपी, स्ट, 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 च, रो, बीसी रिवाबे खंक राखनर हमुठाग चौंग्रेसोर भीजुगाग प्रोट्यूटर अमित्साहोर तेयों इतिमेधे उले कोर से चौंगे से भूल बार्ठाभी बापाया से ख़दाय रखागी जापी निजोर कामकोरी ठोकार कथा ते उले कुरिसे हरो अटी कोमे ओखमाद बारोख होना होन लाफ कोरा कोथा आजी गोखना कुरिसे होंगमाद मेलाट के अंडियो ग्रीहामान प्रीगोरा किये भारत और गुरब गुती विश्चती यार खन्माद स्ट्रोंग माने माइथान स्टील